हल्द्वानी हिंसा के आरोपी अब्दुल मलिक से वसूली की कार्रवाई नैनीताल तहसील प्रशासन के जरिए शुरू हो गई है। बता दें, तहसील प्रशासन ने नैनीताल जेल में बंद अब्दुल मलिक को वसूली के संबंध में नोटिस भेजा है। 8 फरवरी को हल्द्वानी के बनभूलपुरा थाना क्षेत्र में हिंसा में जहां बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स और सरकारी कर्मचारी घायल हुए, तो वहीं सरकारी संपत्ति को भी भारी नुकसान पहुंचा। हल्द्वानी नगर निगम को इस हिंसा में दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए से अधिक का नुकसान हुआ और ऐसे में हल्द्वानी नगर निगम ने हिंसा के आरोपी अब्दुल मलिक से नुकसान की भरपाई के लिए नोटिस और आरसी की कार्रवाई की थी, लेकिन तय समय में अब्दुल मलिक ने नुकसान की भरपाई नहीं की, जिसके बाद तहसील प्रशासन ने नुकसान की भरपाई के लिए उसकी संपत्ति की तलाश करनी शुरू कर दी और नैनीताल तहसील के अंतर्गत भीमताल के एक गांव में मलिक की आठ नाली से अधिक भूमि होने का पता चला है। जानकारी के लिए बता दें, अब्दुल मलिक से वसूली अब नैनीताल तहसील के माध्यम से की जा रही है और नैनीताल जेल में बंद अब्दुल मलिक को नोटिस तालीम कर दिया गया है। अगर अब्दुल मलिक नुकसान की भरपाई नहीं करता है तो उसकी जमीन की नीलामी भी कर दी जाएगी।